उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ भरने, उनके भविष्य को रोशन करने के लिए खुद को श्रम की भट्टी में तिल तिल जला दिया। आज उन्हीं ने, आज उन्हीं बच्चों ने मुँह मोड़ लिया। मैं Sunita varshney आज ऐसे ज्वलंतशील विषय पर बोलने की कोशिश कर रही हूँ, जिस क्षेत्र का अनुभव अभी मुझे शून्य है। लेकिन अभी अपने अधकचरे ज्ञान के साथ, यानी कि जितना मैंने समझा है, सुना है, उस हिसाब से अपने मन की बात आप लोगों के साथ साझा करने की कोशिश कर रही हूँ। जैसे कि टॉपिक है Old Age Home VS Bachcho Ka Ghur। सच कहूँ तो बच्चों का घर तो वो हो ही नहीं सकता। जब तक बड़े बुजुर्ग इस धरती पर हैं, उनके बच्चों के पास चाहे जितने भी घर हों, है तो वो उनके ही, क्योंकि जड़ तो वो ही हैं। आज उस वृक्ष की जड़ें मजबूत हो गई हैं, क्योंकि वो वृक्ष काफ़ी पुराना यानी कि बूढ़ा हो चुका है और उस वृक्ष की शाखाएं दूर दूर तक फैल गई हैं और अब वो शाखाएं घमंड करने लग जाएं कि इस वृक्ष का वजूद हमसे ही है, तो क्या पॉसिबल है कि वो वृक्ष की शाखाओं का वजूद वृक्ष की जड़ों से ज़्यादा हो जाएगा? कदापि नहीं, बिल्कुल नहीं। TANIK SOCHAY। यदि वृक्ष की जड़ें इन शाखाओं से किनारा कर लें, यानी कि अलग हो जाएं, तो क्या ये शाखाएं हरी भरी रह सकती हैं? फ्रेंड्स, यही हाल इन बुजुर्ग महिलाओं या पुरुषों का है। जिस तरह शाखाओं को मजबूत बने रहने के लिए जड़ों की ज़रूरत होती है, उसी तरह इन बच्चों को अपने बुजुर्गों की ज़रूरत बनी ही रहती है। अब मुद्दे पर आते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी कि बच्चों का घर ही उन बुजुर्ग माँ-बाप का घर होता है, क्योंकि उन बच्चों को यहाँ तक का सफ़र तय करने में, यानी कि डॉक्टर, इंजीनियर बनाने में या कोई भी अधिकारी बनाने में मुख्य भूमिका उनके माँ-बाप की ही है, जिनको अब यकायक बुजुर्ग मानकर अनवांटेड मान लिया जाता है। सच कहूँ तो इस टॉपिक पर मैं आज लिखने की हिम्मत इसलिए ही जुटा पा रही हूँ कि आज तक मैंने जब मैं छोटी थी दूसरों की पीड़ा को पढ़ा है। यदि कोई निस्सहाय है तो सहायता करने का भरसक प्रयास किया है। यदि कोई दर्द में है तो उसके दर्द को दूर करने की कोशिश की है। यदि कोई गलत राह पर है तो उसे सही राह पर लाने का भरसक प्रयास किया है। मैं अगर अपने अनुभव शेयर करना चाहूँ तो नॉन स्टॉप काफ़ी देर तक वो सत्य घटनाएं आप लोगों को बता सकती हूँ, पर आज नहीं, फिर कभी। तो आज हम बात कर रहे हैं कि बुजुर्गों को अपने घर में ही रहना चाहिए। ऑफ कोर्स अपने ही घर में रहना चाहिए। आखिर ये सुंदर घड़ी को देखने के लिए ही तो इस बागबान ने अपने घर रूपी बाग के हर पौधे को इतने करीने से सींचा था। तो आज अगर उसे अपनी बगिया लहलाती हुई देखने का सौभाग्य मिल रहा है तो उसको देखने दो।
क्यों उस बूढ़े माँ बाप को एक कोने के कमरे में पुराने फर्नीचर की तरह डाल दिया जाता है? अरे वो लोग तो वो एंटीक पीस हैं जिसे बरसों बरस ड्राइंग रूम में सजाने की ज़रूरत है। और आज तुम उनको ड्राइंग रूम में सजाओगे तो कल जब तुम पर एंटीक पीस का टैग लगेगा तो तुम भी ड्राइंग रूम में सजा कर रखे जाओगे, क्योंकि सभी को पता है जो हम आज बो रहे हैं वो ही हम कल काटेंगे। जिन बच्चों को बड़ा करने में माँ बाप अपने को होम कर देते हैं, सोहा कर देते हैं, बच्चों के बीमार पड़ जाने पर माँ बच्चे के इलाज के लिए अपना जेवर बेच देती है, बस उसका बच्चा ठीक हो जाए, ऐसे सैकड़ों गहने बच्चे पर निछावर हैं। बच्चे की पढ़ाई के लिए ना जाने कितने सुनहरे सपने बच्चे के भविष्य के लिए संजोते हैं, और जब वो सपने पूरे होते हैं तो वो कितने खुश होते हैं, इसका अनुभव एक माता पिता को ही हो सकता है। इस खुशी को शब्दों में बयां करने के लिए शब्द नहीं हैं। पर TANIK सोचिए कि वही पेरेंट्स जब एक बच्चे की तरह असहाय हो जाते हैं तो क्यों उनके बच्चे अपने ही माँ बाप को बोझ समझने लगते हैं। बुढ़ापे में जब पेरेंट्स आर्थिक रूप से सक्षम होते हुए भी जब शरीर से कमज़ोर हो जाते हैं और जब उन्हें बच्चों का सहारा चाहिए तो वो बच्चे ही माँ बाप को अपना बेहद बोझ समझने लगते हैं। उनकी वजह से घर में रोज़ किचकिच होने लगती है। उन्हें रखने के लिए कमरे की व्यवस्था नहीं हो पाती, क्योंकि फोर रूम फ्लैट के घर में मियाँ बीवी और बच्चों के कमरे के अलावा, बीवी व बच्चों के कमरे के अलावा एक रूम उनके तथाकथित बेटे यानी डॉग का होता है। तो ऐसे में पेरेंट्स क्या महसूस करेंगे, TANIK सोचें। हाँ, अगर भाग्य से सब कुछ मिल जाता है, जैसे बढ़िया कमरा, बढ़िया खाना, नौकर चाकर की सुविधा, तो भी हर पल ये बात घर के किसी न किसी मेंबर द्वारा हर रोज़ ही जताई जाती है कि ये बुजुर्ग घर के लिए कितने अनवांटेड हैं। मैंने ना जाने कितने घरों में ऐसा रवैया देखा है, न जाने कौन सी अमर बूटी खाकर आए हैं ये बुढ़वा या बुढ़िया, ऊपर जाने का नाम ही नहीं लेता है। इस तरह की बातें आए दिन सुनने को मिलती हैं। कुछ घरों में तो बुजुर्गों को गाली गलौच या मारपीट के भी किस्से सुने हैं। कितने शर्म की बात है। अब इतना कुछ सहन करने के बाद कह सकते हैं कि इन बुजुर्गों को Old Age Home की कितनी ज़रूरत है। जब इन बुजुर्गों को अपने बच्चों के घर में उचित सम्मान नहीं मिलता तो वो अपने घरों में अकेले रहना ही ज़्यादा सही समझते हैं, परंतु वहाँ उनकी सिक्योरिटी, हेल्थ सिक्योरिटी, जान माल की सेफ्टी की एक अलग व्यथा है, क्योंकि हमारे इस शहर में लगभग हर घर में बुजुर्ग माँ बाप ही रहते हैं, क्योंकि अधिकतर परिवारों के बच्चे अमेरिका या विदेश में किसी न किसी कोने में बसे हुए हैं। कुछ बच्चे अपने बुजुर्ग माता पिता को अपने पास रखना भी चाहते हैं, परंतु ये बुजुर्ग बुढ़ापे में अपना देश छोड़कर विदेश में नहीं मरना चाहते हैं। उनके पास बहुतायत में पैसा है, अपना भी और बच्चों के द्वारा भेजा गया भी, परंतु अफसोस कि बुढ़ापे में देखभाल करने वाला कोई नहीं है। अधिकतर बड़े बड़े शहरों में Old Age Home बने हैं, जो एक बुजुर्ग की पूरी तरह से बड़े ही हाइजीनिक ढंग से जिम्मेवारी उठाते हैं और बड़ी ही ईमानदारी से, क्योंकि उनके बदले में वो इन बुजुर्गों से एक मोटी रकम जो लेते हैं। जब मन में आए अपने बच्चों के पास मेहमान बन के जाइए, मेहमान की तरह इज्जत से कुछ दिन रहिए और फिर अपने Old Age Home में आ जाइए वापस। वहाँ Old Age Home में आपके साथी संगी जो अब आपके रिश्तेदार भी बन गए हैं, वो आपका बेसब्री से इंतज़ार करते हैं वापस आने का, क्योंकि वहाँ अब किसी पर बोझ नहीं है। गरीब बुजुर्गों के लिए भी एक एनजीओ द्वारा और सरकारी एजेंसियों द्वारा भी Old Age Home बनाए गए हैं, यद्यपि उनकी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। हो सकता है वहाँ बहुत अच्छा खाना खाने को ना मिले, बहुत सफाई ना हो, तीन सौ पैंसठ दिन प्रेम की भाषा सुनाई ना पड़े, फिर भी हमारी निगाह में ये घर उन घरों से लाख गुना अच्छे हैं जहाँ पर अपनी कोख के जाए हुओं के तानों से आत्मा से भी खून रिसने लगता है। बात बात पर झिड़की मिले और हर पर अनवांटेड होने का एहसास कराते रहा जाए। हो सकता है कि इस तरह का अनुभव Old Age Home में भी गाए बगाए मिलता रहे, फिर भी दूसरों से खाई हुई पत्थर की चोट भी असहाय बुजुर्ग पेरेंट्स के लिए इतनी दुखदाई नहीं होती है जितना आपके बच्चों द्वारा हल्के मूड में भी किया गया कटाक्ष। इन सब मुद्दों को देखते हुए मैं बहुत बड़ी हिमायती हूँ Old Age Home की। बड़े बड़े बंगले फ्लैट में अकेले रहने वाले बुजुर्ग जिन्हें अपनी जान माल का डर भी बना रहता है, वो केवल इस डर से Old Age Home की में जाना पसंद नहीं करते कि लोग क्या कहेंगे। अपने बच्चों से रोज ललकारे, मार डांट खाने वाली अस्सी पिचासी वर्ष की एक बूढ़ी माताजी अपने ही बच्चों की इज्जत की टोकरी अपने माथे पर रखे Old Age Home की चर्चा करने से भी कतराती हैं। सबसे पहले हम लोग क्या कहेंगे कि सिंड्रोम से बचना चाहिए। हमें ये बचना चाहिए कि लोग क्या कहेंगे। विदेश में बसे बेटे बेटियों को दिन प्रतिदिन असहाय होते हुए अपने माँ बाप के रहने का यथोचित प्रबंध करना चाहिए। जो पेरेंट्स अपने बच्चों के साथ इज्जत के साथ रह रहे हैं उनकी बात तो दूसरी है, पर सभी माता पिता इतने भाग्यशाली नहीं होते हैं। उस स्थिति में हमें Old Age Home को आज की ज़रूरत समझना चाहिए। इससे जुड़ी हुई शर्मिंदगी वाले पार्ट को बाहर निकाल फेंकना चाहिए। लोग क्या कहेंगे, इन तीन शब्दों से बचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये शब्द शब्द नहीं है बल्कि जहर हैं, बहुत जहरीले शब्द हैं, इनसे हमें बचना चाहिए। लोग क्या कहेंगे के सिंड्रोम से हमें बाहर आना चाहिए। हमें जो अच्छा लगे, जो बुज़ुर्ग लोगों को अच्छा लगे वो करना चाहिए। यदि वो बच्चे के साथ रहकर कंफर्टेबल हैं तो वहाँ रहें, अदरवाइज़ वो Old Age Home को भी प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि ये आज की ज़रूरत है, आज के समाज की डिमांड है। हमें इस पर TANIK सोचना चाहिए।